नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Samachar kyari Hindi News चैनल में और पंचकुला से बड़ी खबर आ रही है। तेरहवें ऑल इंडिया पुलिस कमांडो कंपटीशन प्रतियोगिता में बीटीसी भानु में केंद्रित कमांडो टीम पहली बार बनी चैंपियन। जी हां दोस्तों, आपको बता दें तेरहवें ऑल इंडिया पुलिस commando competition को दिनांक तेरह तीन दो हज़ार तेईस से इकतीस तीन दो हज़ार तेईस तक राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी गुरुग्राम मानेसर हरियाणा में आयोजित की गई थी, जिसका समापन समारोह दिनांक 31 मार्च को किया गया। इस प्रतियोगिता में सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की टीमों के अलावा सभी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों की 24 टीमों ने भाग लिया था। इस ऑल इंडिया पुलिस कंपटीशन प्रतियोगिता में भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल की टीम ने प्रतिभागिता की और प्रतियोगिता में उत्कृष्ट प्रदर्शन कर 262.85 पॉइंट प्राप्त कर 10 पॉइंटों से प्रथम स्थान हासिल कर बल का नाम रोशन किया। इसी कड़ी में दो पॉइंट चौरासी पॉइंट प्राप्त कर एनएसजी की कमांडो टीम दूसरे स्थान पर रही एवं दो पॉइंट प्राप्त कर बीएसएफ की कमांडो टीम ने तृतीय स्थान हासिल किया है। मानेसर में स्वर्ण पदक के साथ साथ बेस्ट फायरिंग ट्रॉफी एवं बेस्ट स्ट्रेटजी ट्रॉफी हासिल कर नया इतिहास रचा है। तेरहवें ऑल इंडिया कमांडो कंपटीशन 2023 के समापन समारोह के अवसर पर मुख्य अतिथि महोदय द्वारा इस प्रतियोगिता में पदक प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को पदक एवं ट्रॉफी देकर सम्मानित किया। ईश्वर सिंह दुहन, महानिरीक्षक प्राथमिक प्रशिक्षण केंद्र, भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल भानु पंचकुला हरियाणा के मार्गदर्शन में बल स्तर की कई टीम संस्थान में अभ्यासरत हैं, जिनका महोदय द्वारा समय समय पर टीमों का अवलोकन कर उत्साहवर्धन किया जाता है। प्राथमिक प्रशिक्षण केंद्र भानु में अभ्यासरत भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल की कमांडो टीम को स्वर्ण पदक प्राप्त करने पर टीम मैनेजर, टीम कोच एवं सभी खिलाड़ियों को बधाई एवं शुभकामनाएं दी और कहा कि इसे भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल का नाम रोशन हुआ है और यह हम सब उनकी कठिन मेहनत और लगन के कारण ही संभव हुआ है। महोदय ने आशा व्यक्त की कि निकट भविष्य में भी विश्व स्तरीय प्रतियोगिताओं में भी भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल की टीम और अच्छा प्रदर्शन करेगी और देश का नाम रोशन करेगी। महानिरीक्षक महोदय द्वारा बताया गया है कि दिनांक 3 अप्रैल 2023 को कमांडो टीम के प्राथमिक प्रशिक्षण केंद्र पहुंचने पर टीम के सम्मान समारोह का आयोजन 11 बजे किया जाएगा। पंचकुला से Samachar kyari के लिए पत्रकार विपिन लूथरा की खास रिपोर्ट।